नमस्ते फ्रेंड्स, मैं मधुलिका Food Connection में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम लाए हैं आपके लिए fresh सीताफल की ice cream. बहुत ही यमी tasty है, झटपट से तीन से चार इंग्रेडिएंट में बन जाती है। आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा। यदि आपको natural फ्लेवर की ice-cream पसंद है तो आप इसे जरूर पसंद करेंगे।
sitaphal ice cream बनाने के लिए मैंने ये fresh sitaphal लिए हैं। इनके ऊपर जो टेक्सचर है जितना बड़ा होगा उतना ही tasty और ज़्यादा पल्प हमें यहाँ पर मिलता है। तो अच्छी क्वालिटी के बड़े sitaphal ख़रीदें और उसे आप एक बोल में डालकर चम्मच से मैश करेंगे तो इसके बीज अलग हो जाएंगे और इसका जो पल्प है वह अलग हो जाएगा। तो बीड्स को निकाल के आप अलग कर दें। तो तीन sitaphal से मुझे यहाँ पर ये एक कप sitaphal का पल्प मिला है। इसे इस तरह से fresh और सेम टाइम ही निकाल कर आप रखें। अब हम यहाँ पर एक बड़े बोल में एक cup non dairy whipping cream लेंगे। Non dairy whipping cream को किस तरह से cakes और deserts के लिए व्हिप किया जाता है इसका मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाकर दे चुकी हूँ, आप उसे ज़रूर चेक करें। इसे हम बहुत ही आसानी से किसी भी केक मटेरियल शॉप से ख़रीद सकते हैं और ऑलमोस्ट सब जगह ये इजीली अवेलेबल है। इसे हम बहुत ही अच्छे से इलेक्ट्रिक बीटर से व्हिप करेंगे। हाथ से भी आप इसे व्हिप कर सकते हैं पर उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो हमेशा मैं इस तरह से हैंड ब्लेंडर, जो electric hand blender double blade वाला, उसी से व्हिप करती हूँ। करीब तीन से चार मिनट में अच्छे से व्हिप हो जाती है। हमें यहाँ पे ice-cream बनानी है तो इसे हम soft पीक्स आने तक ही व्हिप करेंगे। इसे आप स्टिफ पीक्स आने का इंतजार ना करें। तो इस तरह से आप देखिए काफ़ी अच्छे से ये व्हिप हो गया है, वॉल्यूम में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। अब हम यहाँ पे इलेक्ट्रिक बीटर को साइड में रखेंगे। इसमें हम यहाँ पर एक कप fresh cream डालेंगे। आप यहाँ पे आधा कप अमूल fresh cream डालेंगे तो भी चलेगा और आप एक कप डालेंगे, जितना ज़्यादा डालेंगे उतनी ही ज़्यादा इसकी richness आएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पर अमूल cream को डाल देंगे और आधा कप के करीब हम पिसी हुई चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें क्योंकि यहाँ पे जो custard apple का पल्प है वो काफ़ी मीठा होता है। साथ ही में जो non dairy whipping cream हमने यूज़ की है वह भी मीठी होती है। तो यदि आप इसमें थोड़ा कम भी डालेंगे तो भी चलेगा, ये आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है। पर मुझे ये वन हाफ कप बिल्कुल परफेक्ट लगी तो मैंने यहाँ पर इसी तरह से डाला है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है और उसके बाद में हम यहाँ पर ये देखिए एक बार स्पैचुला से इसे ज़रूर घुमाएंगे और इसका इसी तरह का टेक्सचर आना चाहिए। आप इसमें कोई भी दूध या कुछ ना डालें। यदि आपने यहाँ पर इस समय दूध डाला तो इसमें ice क्रिस्टल्स आ सकते हैं। अब हम एक कप जो हमने fresh sitaphal का पल्प निकाला था उसे हम इसमें डाल देंगे और इसे स्पैचुला से ही मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे यहाँ पर हैंड मिक्सर से बिल्कुल भी मिक्स ना करें, नहीं तो जो हमने इसके इसके अंदर जो रेशे जो फाइबर होता है वह टूट जाएगा और हमें एक पल्पी जो टेस्ट आता है ice-cream में वह नहीं मिलेगा। जिस तरह से कि natural की आप ice-cream खाते हैं बिल्कुल अमेजिंग वैसा ही टेस्ट आपको आएगा। लॉकडाउन के कारण मैं वो ice-cream नहीं खा पा रही हूँ, इसलिए मैंने इसे घर पे बनाया। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आया है। अब हम इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डाल लेंगे और इसे ढककर अच्छे से सात से आठ घंटे के लिए सेट करेंगे। ध्यान रखें, कोई भी आप इसमें बर्तन लें, उसका ढक्कन बहुत अच्छे से टाइट होना चाहिए। कभी भी ओपन बर्तन में इसे सेट ना करें, नहीं तो इसके ऊपर ice क्रिस्टल्स आ जाएँगे। इस तरह से इवनली इसे स्प्रेड कर दें और आप अभी से ही देख सकते हैं कितना creamy टेक्सचर है और सेट हो जाएगा तो कितना बढ़िया लगेगा। अभी से किस किस के मुँह में पानी आ रहा है मुझे ज़रूर बताएँ, मुझसे तो बोला भी नहीं जा रहा है। बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट है, मैं वेट कर रही हूँ कब सात से आठ घंटे ख़त्म हो और मैं इसे टेस्ट कर सकूँ। तो ये मेरी बहुत ही बढ़िया पसंदीदा ice cream है, इसीलिए मैंने इसे बनाया है। तो सात से आठ घंटे के बाद में मैं इसे खोल के आपको बताऊंगी कितनी अच्छे से सेट हुई है। इसे बिल्कुल भी ice क्रिस्टल्स नहीं जमे हैं। मैं स्कूप आउट करके आपको बताती हूँ कितनी ईजीली ये creamy हमारी ये ice cream घर पे बनी है और सभी इंग्रेडिएंट्स इजीली अवेलेबल हैं। मार्केट में अभी सीताफल या fresh का custard apple बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं। आप तुरंत मार्केट से लाएं और इसे बनाएं और देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है। बिल्कुल लग रही है ना मार्केट जैसी, इवन मार्केट से भी बेहतर हमारी ice cream बनी है। जब आप इसे खाएंगे तो आप तारीफ़ करते हुए खुद ही की तारीफ़ करेंगे कि वाह, मैंने कितनी अच्छी ice cream दी। तो जब आप इस ice cream को बनाएं खाएं तो अपनी पीठ ज़रूर थपथपाएँ कि कितनी अमेजिंग ice cream आपने घर में बना ली है। तो जब भी आपको इस तरह से fresh ice cream खानी हो, इस तरह से घर पर ice cream बनाएं, एंजॉय करें, फैमिली के साथ में मीठे मीठे पल एंजॉय करें। मैं इसी तरह से आइसक्रीम्स और पुडिंग्स घर पे बनाती हूँ और एंजॉय करती हूँ। इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.